Hey everyone, so good morning to all of you and welcome to logicpathshala। आज के इस वीडियो में हम करेंगे फरवरी मंथ के जो भी आपके important days और themes हैं उन सभी को यहाँ पर आपकी एक वीडियो में कंप्लीट किया जाएगा ताकि आप लोगों का यहाँ से अच्छे से रिवीजन हो सके एंड आपको ओवरऑल सारे मंथ के जो भी डेज और themes होती है वो यहाँ पे आप लोग कवर कर लें। ठीक है, तो इस वीडियो का पीडीएफ आपको फिर से टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। मैं आपको रेगुलर ये बोलती हूँ कि जो भी मेरी वीडियोज़ होती हैं उन सभी का जो भी आपको पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम से ही मिलेगा। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया हो तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होता है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो फिर देरी किस बात की, चलिए फिर आज की वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हमारा सेकेंड फरवरी को सेलिब्रेट होता है वर्ल्ड वेटलैंड्स डे यानी विश्व आर्द्रभूमि दिवस। देखो themes जो भी डेज की हैं वो Important होती हैं, तो आप लोगों को themes पे भी अच्छे से फोकस करना है। तो इस बार की थीम रही थी वेटलैंड्स एंड बायोडाइवर्सिटी। अब देखो थोड़ा बहुत मैं इस दिन के बारे में बता देती हूँ क्यों ये दिन सेलिब्रेट किया जाता है। सो, 2 फरवरी को क्यों मनाया जाता है? अ, 2 फरवरी 1971 को ईरान के, मतलब ईरान में एक शहर था रामसर, वहाँ पे एक समझौता हुआ था पहली बार। ठीक है, समझौते को मंजूरी मिली थी और ये जो दिन था वो मनाना शुरू हुआ था 1997 से। ठीक है, इसमें क्या होता है, जो वेटलैंड्स होते हैं, जो आर्द्रभूमि होती है, वैसे मैंने वेटलैंड्स पे आप लोगों के लिए वीडियो बना दी है। ठीक है, तो उन वेटलैंड्स को यहाँ पर प्रोटेक्ट किया जाता है, उनको संरक्षित किया जाता है, उनको अच्छे से यूज़ करना सिखाया जाता है। और भारत के कितने वेटलैंड्स हैं ये आप लोग मुझे बताएंगे कि भारत के टोटल कितने वेटलैंड्स इस लिस्ट में, अ, शामिल हैं। ठीक है, रामसर लिस्ट में शामिल है, आप लोग मुझे बताइएगा कमेंट करके, आपका होमवर्क क्वेश्चन समझ लीजिएगा। ठीक है, सो यहाँ पर अब हम सेकेंड डे पे चलते हैं, फोर्थ ऑफ फरवरी। बहुत Important डे हैं ये दोनों ही, काफ़ी ज़्यादा पूछे जाते हैं। वर्ल्ड कैंसर डे यानी विश्व कैंसर दिवस, और इसकी थीम भी Important है, I am and I will. अब ये दिवस वही कैंसर के बारे में लोगों को अवेयर किया जाता है, बताया जाता है उन्हें। और 1933 से, देखो ये नहीं पूछा जाता कभी भी एग्जाम में कि ये दिन कब से मनाना शुरू हुआ, ये सिर्फ मैं आप लोगों को एक जनरल नॉलेज के तौर पर बता रही हूँ। ठीक है, दोनों याद हो गए ना, second February world wetland day, fourth February world cancer day. चलो आगे बढ़ती हैं। International day of human fraternity यानी मानव बिरादरी का अंतर्राष्ट्रीय दिवस सेलिब्रेट किया जाता है हर साल फोर्थ ऑफ फरवरी को। और इस बार की थीम इसकी है a pathway to the future. तो एक साथ आना लोगों का, मतलब एक तरीके से एकजुटता को प्रदर्शित करता है ये दिवस। ठीक है, अगला है टेंथ फरवरी Important डे है वर्ल्ड पल्सेस डे यानी दलहन दिवस। दालों के बारे में, क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन, अ, न्यूट्रिशियस होती हैं दालें, ठीक है, प्रोटीन्स आपको भरपूर मिल जाता है, वही लोगों को अवेयर किया जाता है। और इस बार की थीम क्या है, nutritious seeds for a sustainable future. ठीक है, याद हो गए दोनों डे। चलिए आगे आता है इलेवेंथ ऑफ फरवरी को international day of women and girls in science, यानी विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। और थीम देख लीजिए, women scientist at the forefront of the fight against COVID nineteen. देखो वुमेन्स को हर फील्ड में आगे लेके आया जा रहा है, ठीक है। तो कोशिश ये करी जा रही है कि वुमेन्स जो है वो साइंस फील्ड में या गर्ल्स जो है वो साइंस फील्ड में आगे आके आगे लाया जाए, उन्हें लोगों को अवेयर किया जाए। सो आजकल आप देख रहे होंगे कितने एक्सपेरिमेंट्स या हर जगह पे वुमेन जो है वो फ्रंट में आ रही हैं, ठीक है, आगे बढ़ के निकल रही हैं। तो यहाँ पे अवेयर किया जाता है इस बारे में लोगों को, ठीक है। चलिए अगला डे आता है थर्टीन फरवरी को वर्ल्ड रेडियो डे, यानी रेडियो एंड डाइवर्सिटी इसकी थीम है, ध्यान रखेंगे। देखो रेडियो का बहुत ही एक तरीके से Important रोल होता है, चाहे एजुकेशन का फील्ड ले लो, चाहे आप कम्युनिकेशन का फील्ड ले लो, हर चीज़ में रेडियो का इम्पोर्टेंस रोल होता है और इसी के बारे में लोगों में जागरूकता फैलाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट डे इज़ थर्टीन फरवरी यानी national women's day in India. और देखिए क्या लिखा हुआ है, सरोजनी नायडू बर्थ एनिवर्सरी। तो ध्यान रखना है इस दिन सरोजनी नायडू का जन्म दिवस होता है और इनको नाइटिंगेल ऑफ इंडिया बोला जाता था। नाइटिंगेल ऑफ इंडिया का मतलब होता है भारत की कोकिला के नाम से बहुत फेमस थी। और सरोजनी नायडू पहली क्या बनी थी यहाँ पे, गवर्नर बनी थी यूपी की, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मतलब पहली वुमेन के तौर पर ये बनी थी, ठीक है, इतना आप लोगों को ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है ट्वेंटी फरवरी को अरुणाचल प्रदेश का फाउंडेशन डे सेलिब्रेट होता है, मतलब अरुणाचल प्रदेश की स्थापना हुई थी और ये 1987 में चौबीसवां राज्य बना था। Important ये पूछ सकते हैं कि भाई ये कौन सा राज्य बना था, तो ट्वेंटी फोर्थ स्टेट बना था यूपी का। चलिए एक क्वेश्चन तो पहले मैंने पूछा था कि कितने वेटलैंड्स रामसर लिस्ट में शामिल है। एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से यहाँ पे पूछ रही हूँ कि अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है, यानी इसकी राजधानी क्या है, ठीक है, ये भी आप लोगों का होमवर्क क्वेश्चन रहेगा। ट्वेंटी फरवरी को सेलिब्रेट होता है world day of social justice. तो भैया सामाजिक न्याय तो बहुत ज़रूरी है, सबको एक समान मानना चाहिए, यही इस दिन का मेन पर्पस है बनाने का। और इसकी थीम क्या है, a call for social justice in the digital economy, ठीक है। आगे है ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी को आता है इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस। और इसकी थीम क्या है, fostering multilingualism for inclusion in education and society. देखो अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस का मतलब यही होता है कि हम जो हमारी मदर लैंग्वेज होती है, इतनी सारी मदर लैंग्वेज होती है और सभी को एक साथ लेके आना, सभी को उभारना, सारी लैंग्वेजेस को वो बढ़ावा देना, इसका मेन पर्पस होता है, ठीक है। अगले बढ़े ट्वेंटी सेकेंड फरवरी को होता है वर्ल्ड थिंकिंग डे और इसकी थीम यहाँ पे आप देख सकते हैं पीस बिल्डिंग, कि आप ऐसा सोचो कि शांति स्थापित करो, ठीक है।
आगे आता है twenty fourth of February central excise day, यानी केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस। और इस दिन एक कानून बनाया गया था 1944 में, जिसको बोला जाता है केंद्रीय उत्पाद शुल्क कानून। टैक्सेस वगैरह आपने देखा होगा ना, बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग की जो चीज़ें होती हैं उस पर टैक्सेस लगता है, उसको बोला जाता है। 27 फरवरी को वर्ल्ड एनजीओ डे सेलिब्रेट होता है, लोगों को एनजीओ से जोड़ने के लिए, क्योंकि एनजीओ काफ़ी अच्छा काम करती हैं हर एक फील्ड में, चाहे वो सोशल वर्कर का फील्ड हो या कहीं हेल्प की बात हो, तो लोगों को जोड़ने के लिए यहाँ पे मोटिवेट किया जाता है। So the last day is twenty eighth of February national science day, और ये दिन सेलिब्रेट होता है। इस दिन एक डिस्कवरी हुई थी जिसको बोला जाता है रमन इफेक्ट। जो डिस्कवरी करी थी एक फिजिक्स के साइंटिस्ट थे सर चंद्रशेखर वेंकटरमन, इनके द्वारा ये डिस्कवरी की गई थी और इन्होंने ट्वेंटी एट्थ फरवरी 1928 को डिस्कवरी की थी। इसके लिए फिजिक्स के फील्ड में इनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था, 1930 में दिया गया था। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये बहुत ज़्यादा important डे है, आप लोगों से एग्जाम में बन सकता है। ठीक है, तो देखो फरवरी में ज़्यादा डेज़ नहीं है, बहुत सारे आप लोगों को एक लिमिटेड याद रखने हैं, बट जितने भी याद रखोगे अच्छे से ध्यान रखने हैं। ठीक है, एक बार रिवाइज़ करने के लिए चलो एक बार रिवाइज़ कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने कौन सा पढ़ा था, वर्ल्ड वेटलैंड डे, जो हमारा सेलिब्रेट होता है कौन से दिन में, वो सेलिब्रेट होता है सेकेंड ऑफ फरवरी को। ठीक है, उसके बाद हमने फोर्थ ऑफ फरवरी को क्या पढ़ा था, थोड़ा सा याद करने की कोशिश करेंगे आप लोग भी मेरे साथ। फोर्थ ऑफ फरवरी को हमने पढ़ा था क्या, वर्ल्ड कैंसर डे। बिल्कुल आप लोगों को याद होना चाहिए चीज़ें, ठीक है, याद होंगे तो अच्छे से हर चीज़ याद कर पाओगे। चलो एक और पूछ लेती हूँ, हमने वर्ल्ड रेडियो डे कब सेलिब्रेट करा था, चलो जल्दी से सोचो और कमेंट करके अभी बताओ। ठीक है, वर्ल्ड रेडियो डे बताइएगा। और नेशनल साइंस डे हमारा ट्वेंटी एट फरवरी लास्ट दिन सेलिब्रेट होता है। ठीक है, तो ये थी हमारी एक छोटी सी वीडियो, क्योंकि ज़्यादा डेज़ नहीं है, बट अच्छे से याद रखिएगा, डेज एंड थीम इंपॉर्टेंट बन सकती हैं। और ऐसे ही हम हर मंथ के एंड में इस वीडियो को लेके आए, आया करेंगे। और अभी आपकी एक वीडियो रह गई है जो फरवरी की रहेगी, जिसमें हम Currentaffairs कर रहे हैं मंथली, वो भी आपको एक दो दिन में प्रोवाइड हो जाएगी। तो चलिए फिर यहाँ पर वीडियो को स्टॉप करती हूँ। आप इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। एंड जो आप love and support logicpathshala को देते हैं इन फ्यूचर में भी देते रहें, और मैं कोशिश करूँगी कि आपको अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कर सकूँ। Thank you for watching this video.